नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका छलक के साथ इस पैसी वीजी चैनल पर आज हम बात कर रहे हैं गदर टूदर कथा कंटिन्यूज की 2023 की एक अगामी भारती हिंदी भाषा की एक्शन ड्रॉमा फिल्म है ये 2001 में आई फिल्म गदर एक प्रेम गठा का भाग दो है फिल्म में सनी दियोल, अमिशा पटेल और उतकर शर्मा मुख्य भूमिकाओं में है ये 11 अगल 2023 को सिनेमा गल में दिखाई जाएगी फिल्म की कहानी 1971 के भारत पाकिस्तान यूद के दोरान तारा सिंग अपने बेटी चरंट जीत को घर वापस लाने के लिए पाकिस्तान वापस गए 1947 में सेट की गई पहली फिल्म में एक सिख ट्रुक ड्राइवर तारा सिंग को एक मुस्लिम लड़की सकीना से प्यार हो जाता है वो खूनी विबाजन हिंसा के भी शादी कर देती हैं जिसमें सकीना का परिवार पाकिस्तान चला जाता है फिर सिंग पाकिस्तान का एक नाट के दौरा करता है और एक देशप्त के रूप में लड़ता है किरदारों की बात करते हैं सनी देवल तारा सिंग के किरदार में सकीना का पती जीते का पिता और रिया का ससुर है अमेशा पेटेल सकीना सक्कू अली सिंग के किरदार में तारा सिंग की पतनी जीते की मा और रिया की साज है उतकर शर्मा चरंजीत जीते सिंग के किरदार में तारा और सकीना का पुत्र और रिया का पती है सिम्रत कौर रिया खान सिंग के किर्दार में जीते की पतनी तारा और सकीरा की बहु है मनी श्वादपा पाकिस्तानी सेना के जनरल विरेन खान के किर्दार में रिया के पिता है अब बात करते हैं इसकी रिलीज की तो गदर 2 तो गदर कंटिन्यूस 14 अगस 2023 को भारत में सिनेमा घरों में रिलीज होने वाली है इसके अलावा गदर एक प्रेम का था 9 जून 2023 को गदर 2 के टीजर के साथ सिनेमा घरों में फिर से रिलीज हो रही है पंदरा जून 2023 को जी इस्टूडियो यूट्यूब चैनल पर इसका टीजर रिलीज होगा जिसमें भारती स्वतंत्रतादी वस सब्ताहांत के साथ ही गदर एक प्रेम का था कि 22 भी गश्गार्ट मनाई जाएगी साथ ही गदर टू का सामना एनिमल स्टार रडबीर कपूर को भी करना पड़े गाए इसके पहले भी गदर का सामना लगान को करना पड़ा था लेकिन दोनों फिल्मों ने कमाल का पफॉर्मेंस किया था देखते हैं इस बार क्या होगा चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए प्लीज अब चैनल को सब्सक्राइब जरूर के लिए जानने के लिए नोटिफिक्शन बैल को ओन करना बिलकुल मत बोलेगा वीडियो को लाइक कीजेगा मैं चलती हूँ बाबाई